प्यारे बद्यार्थियों, मैं मन्जीत कॉर लेक्चरर एतिहास सरकारी सीनियर स्केंटरी स्कूल पुड़ायां जिला लुद्यान, सड़ाज दा लेसना दल खाल्सा दल खाल्सा सिखांदा एक सैनक संगठन सी, जदो सी सैनक संगठन दी गल कर देया थाँ सड़रे दिमाग दे विच गल लू दिया के सिखांदा सैनक संगठन बहुत देर पहला हो चुगिया थी ओधों जदों गुरु हर्गविंद साहिव मीरी पीरीदियां तलवारां तार्ण करके गद्दी दे उपर बैठे सी क्योंके गुरु अर्जन देव जी दीशी हिद्दी दे नाले गल सपष्ट होगी सी के जुलम्दा मकाबला करन ली हा थे आरचुकुने पेने ने उना ने मुगलां दे खिलाफ लड़ान्यावी लड़ियां उस तो बाद गुरु गोविंद सिंग जी ने खाल्सा पंथदी साजना करके इस सैनक संगठन्दा विकास कीता गुरु गोविंद सिंग जी तो बाद बंदा सिंग बहादर ने 1718 वी तो लेके 1715 वी तक अपनी ग्रेफतारी तक सेख कौम दी अगवाई केती अते मुगला नू वक्त पाई रख्या पर बंदा सिंग बहादर दी शिहिदी तो बाद सिख शक्ती खिलर नी शुरू हो गई क्योंके सिखा कोल योग नेता ना बचया ते सिखा उपर बहाद ज़ादा आत्या चार होन लगए एसलिए सिखा देवेच जड़ी एक ता ओस दा वी पतन होना शुरू हो गया क्योंके सिखा नू जंगला ते पहाडा देवेच शरण लेनी पई जही अखे समय महसूस कीता जा रहा सी के सिखा नू सैनक रूप देवेच मड़तों संगठित कीता जावे इसलिए नवाब का पूरसेंग लंबे समय तो कोशिशां कर रहे सी उनना दिया कोशिशां सफल हुन्या स्तारां सोड़ता आड़ी स्वीदे वेच जदो उनना ने दल खालसा दी स्थापना कीती आओ जानिये दल खालसा बरे दल खालसा दी परिबाशा डेफिनिशन ओफ दल खालसा दल खालसा सिखां दी एक सैनिक संस्था सी डक्टर हरीराम गुपतानुसार सेख कौम दी पहली संगठित राष्ट्री सेना दानाम दल खालसा सी डक्टर एनके सिनहा लिखदे ने खालसा कानफरेशी दी महान सेना दानाम दल खालसा सी डक्टर गंडा सिंग ने पंजाब दी अजादी देशंग अरशलाई स्थापत कीती सेना दल खालसा क्या है जेम्स ब्राउन ने वी सिख्धादी राश्ट्री सेना नू दलखाल्सा क्या है? दलखालसा दी स्थापना नवाब कपूर सिंग ने अनती मार्च स्तारां सोड़ ताली स्विनू सक्खी वड़े दन अम्रसर विखे कीती जस्दा परदान सेनापती सरदार जस्था सिंग अलू वड़ियानू बणाया गया दलखालसा दे संगठन दी गल करांगे ताँ असी थोड़ा पिछे वल जामागे पछोकड देखांगे दलखालसा दा सथारां सो तेतीस वी विचे जक्रिया खाने सिखान आल समझा उत्ता कर लिया सी कपूर सेंगनों नवाप दाओदा दित्ता ते जगीर तेतीसी सिखान्याके उसरकार नाल सहयोकन सैमाक्का देखके नवाब कपूर सेंगने सिखा नो दो दलादे विच बढ़दता सी ओ दो दल सी गे बुड़ा दल ते तरुना दल बुड़ा दल वेच चाली साल तो उपर दी उमर्दे से खुंदे सी ते तरुना दल दे वेच चाली साल तो काट बुड़ा दल दा कामता अर्मक स्थाना दी देखपाल करना ते तरुना दल दी अगवाई करना सी तरुना दल Przy जटा ओ द जश्मन नाड मुकाबला करता सि लडाईयां देवेच जांदा सि तरुना दल Behind जञत्यां देवेच बंडेया होया सि ते बाद ब सी 2345 थाक के जटेसी 25 जट्हे हों देवेच आ चुक्के सि ते होड़ी होड़ी इनना जथ्यां दी गंती बाद दीगी ते पैंट जथे होगे 1748 वी देविच्च इनना पैंट जथ्यां नुई मुर्तो संगठित कीता गया 12 जथ्यां देविच्च इनना दा गठन कीता गया तेस मुच्चे रूप दे विच्चेस नू दल खालसा दा नाम जटता गया प्यारे विद्यार थियो दल खालसा दी स्थापना नवाब कपूर सेंग ने किती नवाब कपूर सेंग सेख लीडर्शेप देवे चुगगा न उन्ना ने ओस समय सेख कौम दिया गवाई किती जदो सिख्खां उपर बहुत माडा समा सी एस नू हने इर्मय योग भी किया जन्दा आउ संखेप देवेच जान देया नवाब कपूर सेंग बारे उन्ना दा जनम 1697 में इस्वीनू कालो के पेंड़ विच होया जो पाकिस्तान विजले शेखू पुराजिले वेटस्टेट सी उन्ना दे पिता दा नाम दलीप सेंग विर्क सी ओ फैजल पूरिया मिसल नाल सबंदत सन येसले ही कई जगा उन्ना नो कपूर सेंग फैजल पूरिया भी कहा गया है उन्ना ने स्तारां सो इक्की इस वीनुव सक्खी वळे देन अम्रित सर्विखे पाई मनी सेंग जी दियगवाई वेच पांज प्यारया तू आपने पिता सरदार दलीप सेंग अते पाई दान सेंग समेत अम्रित शक्या सी आप सिखा विच बड़ी तेजी नड हर्मन प्यारे हो गये जक्रिया खान सिखानू खतम करन लई हर वाल आ रहा सी पर सिखा ने छापपा मारता अंगनाल मुगला दे नक विच दम कर देता सी एसले जक्रिया खानू सिखानाड समझा उत्ता करना पया जिस विच उसने एक लख सलाना दी जगीर अतियक सिखनू नवाब दा ओदा देना मन्या सरबत खाल से दी फैसले नुसार इस ओदे ले नवाब कपूर सेंग नू चुने आ गया संगत दे हुकमन सार कपूर सेंग ने अवदा सविकार कीता जक्रिया खान वलों पेज्या सिरोपा शाल वस्तर पगडी कलगी जेवरात सविकार करन तो पहला उन्हाने सब चीजां पंज प्यारें दे चर्नानू छुहान्या जिन्ना विच बाबादीप सेंग पाईकरम सेंग गते पाईबुद सेंग जी शामल सन आपने बड़ी सूज बूज नाल सिख कौम दी अगवाई कीते समय समय ते सिखा नू संगठित कर दे रहे ए सब उन्हान दी दूर दर्शता दाही नतीजा सी स्तारा सो सेंती तो तरवंजा इस वीता को बुड़ा दल अते अकाल तक्त साहिब दे जथे दार रहे सब तो पहला गुरु गोबिन संग जी दे सारे खाल से इस दे मेंबर होंगे व्यक्ति जिसनों गुरु गोबिन संग जी दे इस दान तान ते अटल विश्वास सी इस दा मेंबर बन सकदा सी कोई भी सिख किसे भी जथे विच शामल हो सकदा सी उस्ते कोई बंदश नहीं सी एक जथे नों छटके दूज्य जथे विच जा सकदा सी जेस जथे चमर्जियों शामल हो सकदा सी एक शार्त सी कि ओस्कूल अपना कोडा होना जरूरी सी सारे जथे कटो कट साल्च दो वारी अमरसार विखे अकठे होन गे दिवाली ते वसाखी ते मौके अमरसार विखे कठ कीता जन्दा सी सर्बत खाल्सा बुलाया जन्दा सी सर्बत खाल्सा ते गुर्मता दल खाल्सा दी केंदरी संस्था सी सर्बत खाल्सा समुच्चे खाल्से रूकिया जन्दा सी जो दवाली ते वसाखी ते मौके अमरसार विखे कठा होन दा सी एस सरबत खाल से देविच कौमनू दरपेश मुश्कला सबंदी विचार की ती जान्दी सी ता समुच्चे रूप देविच जड़ा सरबत खाल से बलो कोई फैसला लिया जन्दा सी उसनू गुर्मता क्या जन्दा सी गुर्मते दी पालना दाल खाल सा दा हर मेंबर ते हर सेख करदा सी दाल खाल सा दा हर मेंबर गुरु दे उपदेश, गुरु ग्रांत साहेब अते पंध उपर अटल विश्वास रखदा सी अते तरम दा परचार करदा सी सिर्फ लड़ना ही उन्हादा कामनी सी तरम दा प्रचार भी करदे सी दलखालसा दे मेंबर दलखालसा सिर्फ सरकारी माल लोट दा सी किसे आम व्यक्ति नू नहीं सी लुट आ जन्दा लड़ाई समें जां खजाने दी लोट समें मेले आ माल सारे आं वेच्च ब्राबर बंड दता जन्दा सी सारे दलांदे वेच्च बराबरबन दता जन्दा सी पर ख्याल रख्या जन्दा सी के केस जथे दे मेंबर के नेवना दी गेंटी दा भी ख्याल कीता जन्दा सी जथे दार तान्नाशा नहीं सी हुन्दे अपने फैसले नहीं सी थोपदे सारे सैनिक सांचे मनोर्थ दे कारण एक दूजे दे नाल जोड़े हुए हुन दे सी प्यारे विद्यार्थियो जि मैं ऐसी दलखाल सा देस दांतां दे विच्च गल कर रहे सी के सेख सिर्फ सरकारी खजाने दी लोट कर दे सी सेख कदे भी किसे आम व्यक्ती तो लोटनी सी कर दे सर्फ सरकारी करमचारियानों जा सरकारी खजानेनों लोट जान दा सी क्योंके साड़े ते विदेशी हकूमत सी साड़ा शोशन होंदा सी जानता नो लोट जान दा सी सेख इस करके उना दी लोट मार कर दे सी एक कटना तो डेनार्सांची करन लगी हैं कि जदो सिख्वाँ परोखा समां सी जंगणां पहाड़ां देवेट सेख्वासी सरदियां दा मौसम सी कपडें दी बडिका आट सी कपडें दी जुरूरत सी सिख्वाँ एक काफला जा रहा सी, काफी लंबा काफला सी, एक वपारी सी आलकोटतों, दिल्ली दे बादशा कोड कपड़े लेके जा रहा सी विच्छनली सिख्छा ने उसनों सरकारी माल समझ के लोट लिया, पर बाद देवेच जोदो पता लग गया, के ए माल अजे वपारी ने जाके दिल्ली दे बादशा कोड विच्छना सी, ता नवाब कपूर सेंग ने सारा समान वापस करवा देता, के असी किसे आम व्यक्ति दी लोटनी करन ये माल अजे सरकारी नहीं बनेया, सेख जाऊना ताडवियां दी लोट करदे सी, जो पंजाब नू यह लोट के लजन दे सी, पार्ततों लोट करके जन दे सी, एम शाब दाली वर्गे, नादर्शा वर्गे, स्तारां सोन ताड़ी इस्वी दे वेच्चे जदो नादर्शा दिल्ली वेच पारी लोट मार करके पंजाब दे रस्ते वापस जारिया सी, ता सिखा ने उसनू लुटेया, नादर्शा बड़ा हरान हुया के मेरे नातों ता सारे थर-थर काम बदेया, मैं नू लुटन दा होसला किस ने कीता, ता जकरिया खा तो उसने सिखा बारे एक दिन पंजाब दे राज करेगी, जो बाद दे वेच सच सिद्ध होया। असी स्तारां सोडां इस वीच बंदा सिंग बहा दरदीशी ही दीतो बाद जदो सिखा ते उखा समाशुरू होया। ओधों तों कोशिशा हो रही आसी के सिखा दी शक्ती नू केस तरा संगठित किता जावे। ओना कोशिशा दाई नतीजा असी दल खाल्चा। होण असी देख देयां के दल खाल्चा दी स्थापना दे की की कारण सी। पहले कारंद विच असी करांगे इतिहासक पिछोपकर। गुरु नानक देव जी तों लेके पंजमे गुरु अर्जन देव जी तक सेख तरम दा विकास शांत मैटां गनाल होया। पार गुरु अर्जन देव जी दीश ही दीतो बाद गुरु हर गोवन साहिब जी नू हत्यार चुकने पै। इसे तरा गुरु तेग बहादर जी दीश ही दीतो बाद गुरु गोवन सेंग जी ने खालसा पांथ दी स्थापना करके एस सैनक संगठंदा विकास कीता। बंदा सिंग बहादर ने अग्गे सिखां दी सेनका अगवाई किती, बंदा सिंग बहादर तो बाद मुगल सुब्वेदाराने अत्याचारां दी हद कर देती, जैसा मुकाबला करनले सेख बुड़ा दल ते तरुना दल दी विच संगठित होए, अग्गे जाके इन जत्यां संगठित रूप ही दल खाल्सा सी, अग्ला पॉइंटा खाल्सा दी सिर्जन, सोला सोनडन में इस वेच गुर गोविन सिंग जी ने खाल्सा पंथ दी साजना करके सुते होए लुकानु जगाया, मुर्दा हो चुके होसले अनु जीवित कीता, गुरु साहिब ने सिखानु शेरां वर्गा होसला जिता, एक सेख लखा नाल पे डंधी हम्मत रखदा सी, जैसता सबूत चाली सिंगाने चमकौर्दी लडाई देवेच दिता, दल खाल्सा वी इसे सैनक सरूपदा मड संगठन सी, सिखानु ए अमीर विरासत अपने विर्से विच्चों मिली सी, तीसर पॉइंटा सिखां उत्ते अत्या चारते उनना द्या छोट छोट छोटे जत्यां दा हों देवेच चोना, स्तारां सो सोड़ा इसवी देवेच बंदा सिंग बहादर दी, शेही दी, देनाल, सिखां दी जड़ी सैनक शक्ती सी उख लरनी शुरू होगी, इस दा कारण सी के म अत्या चार की ते सिखां नू जंगलां ते पहाड आंदी शर्न लेनी पई, जंगलां दे विच्चों ओ जिन्नी वा लगदी सी दोश्मन दा जदो भी मौका लगदा नुकसान करदे, सरकारी खजाने नू लोट दे, जांना लोका नू सजामा दे जो सिखां दे वरोद सरक कारदी से हैता करदे सी, इस तरह दे हलाता कारण सिखां दे छोटे छोटे जथे सी जडे हों दे विचागे सी, जो दलखाल सा दी सापना दा अधार बने, तीसरा पॉइंटा जक्रिया खांदा सिखां नाल समझा उता, अते बुड़ा ते तरुना दल दा हों दे विच्चो कुछ लण दे विच्चो सफल नी हो सक्या, जक्रिया खांदे बहुत कोशिशां कीतियां, उस तों पहला आपदा समद खांदे, के सिखां दे नाल उस नेप्टरन दे विच्चो हूँ काम्याब नी हो सक्या, एसलई उसने सिखां नाल समझा उत्ता करण दी गल सोची। स्तारां सो तेती स्वी वेच्च सिखां नू एक लखर उपैदी जगीर देत्ती गई, ते उना दे नेता का पूर सेंग नू नवाब दी उपादी देत्ती गई, जैस नाल सिखां नू ताक्तवदा उन्टे संगठां नू होर मजबूत करां दा मौक्का मिलिया, स्तारां सो साल तो वड़ मरदे सेक्सी के दूसरे दना तरुना दल रखया, जैस वयच चाड़ी साल तो का टो cater मरदे सेक्सी एनना नू अगुं पज़जज़ते जथें वेच बढदे अगया, इनना जथें दे नू करम सेंग, कम्नोत सेंग, कान सेंग, वीरो सेंग, जीवन सेंग, या ते दसोंदा सिंग्सान, हरेक जथे वेट तेरा सो सिखा तो लेके दो हजार तक सिख होंदे सी, उनना कोड आपना एक चंडा ते नगारा होंदा सी, वेक थांतों लंगर ते कपंडार तो कपड़े ते होर चीजा लेंदे सी, नवाव कपूर सेंग इनना दो मंदलां दे विच सहयोग बना के रख दे सी, जकरिया खां दे मुडतों अत्याचार, सिखा दी वद्धी शक्ती जकरिया खां तो दिखी नगी, उसने जड़ा समझा उत्ता कि ता सी सिखा दे नाल, या नवाव कपूर सेंग दे नाल, ओदा दता सी कपूर सेंग नू नवाव दा ते ए करने शुरू कीते हैं, अगला पॉइंट जकरिया खां दी मौत नाल, सिखा ने दोबारा संगठन कीता, अपने आपनों संगठित कीता, जकरिया खां एक को जलाई स्तारा सो पंताली इस वीनों दी मौत होगी, उस दी मौत पिछों सिखा ने अपने आपनों फिर तो संगठित कीता, जकरिया खां दे पुत्रा, जाईया खां ते शाह नवाज खां दे विच गदी दी प्राप्ति लिकरे लू जो द छड़ गया, जेस कार्ण पंजाब दे विच अराजक ता फैल गई सिखा ने इस मौके दालाब उठाया, सिखा ने अक्तूबर स्तारा सो पंताली स्वीनों हमर सर विखे दिवाली मनौनली अकतरता कीती, एकतरता दे विच सरबत खाल सा जड़ा बलाया जान्दा सी, उसे सरबत खाल सा दे विच सिखा ने गुर्मता पास कीता, येस गुर्मते दे अनुसार सिखा दे संगठन दे 25 जथे होगे, इनन जथे हैं दे मुख निता, जै सिंग, हीरा सिंग, जसा सिंग, दीप सिंग, तरम सिंग, करम सिंग, करोड सिंग, हरी सिंग, गुर्बक्ष सिंग ते शाम सिंग संग, उन्ना इनना जथ्यां द्वारा गुरिला जोद करन दे फैसले भी ले एस तरह सिखांदी सैनक जथे बंदी जड़ी सी विकास करन लगी ते उन्ना जथ्यां दी गेंटी वद्धी वद्धी पैंट तक पॉंच गी ते इनना पैंट जथ्यां नुई 1748 वी दे विच्च अमड कि सैनक जड़ी पर नाड़ी सी वो किस तरह दी सी एदे विच्च सी सब तो पहला पॉंट करांगे कोड़सवार सैना कोड़सवार सैना दाल खालसा दी सैना दा सब तो महत्ता पूरण अंग सी दाल खालसा वीच शामल होन दी पहली शर्ते सी कि हरे एक सेख निपन कोड़स सिख्खां दे कोड़े वदीया नसल दे हुंदे सन एक देन वेच्छ पंजा मील तो लेके सौ मील तक दा सफरताय कर सकते सी दूसरा पॉइंट प्यादा सेना जां पैदल सेना दल खलसा दी सेना वेच्छ प्यादा सेना नू कोई बौता महत्व नहीं सी दित्ता जन्द ऐस से सेना वेच परती होननु बहुता चंगा नहीं सी सामाई दे। तीसरा पॉइंट शाष्तर दल खालसा दी सेना वेच तोप खानने दियन होनसी। लडाई समय सेख तलवारां, बर्चयां, खंडयां, नेजयां, तीर कमाना ते बंदुकां दी वर्तों करदेसी। बरुदी थोड़ होन कारना बंदुकां दी वर्तों काट कीती जान्दी सी। सेख तालां दी वर्तों आम करदेसी। सेना वेच परती है ते अनुशासन, दल खालसा वेच परती होन लेई। किसे भी सेख नों मजबूर नहीं सी किता जान्दा, हर एक सेख अपनी मर्जी अनुशार दल खालसा दे किसे भी जथे वेच शामल हो सकदा सी। वेच जाद चाहे एक जथे नुशाड के दूसरे जथे वेच जा सकदा सी। सेनका दे नामा तनका हाँ दीदा कोई लिखती वेरबा नहीं सी रख्या जान्दा, सेनका नों सखलाई देन दा भी कोई प्रवंद नहीं सी। दल खाल सा विच हमेशा अनुशाशन बना के रख्या जान्दा सी। दा कारणे सी कि उन्ना दे सारे फैसले गुर्मत्या राही पास कीते जान्दे सी। पालना करना हरे एक सेखलाई पहला फर्ज हुन्दा सी। सेख बड़ेता अर्मक जोश दे नाळ लड़ देसी। तनका दल खाल सा दे सैनका नूं बकाईदा तनका नहीं सी दिती जन्दी। उन्ना नूं केवल लोट विचो हिस सादता जन्दा सी। जो सरकारी खजान्या दी लोट लड़ाई मौके उन्ना देहा था विच जो समाना हुन्दा सी लोट दा। बाद वे चोन्ना नूं कब जे हेट की ती जमीन विचों भी कोच जे हिस्सा देता जान लगया। जे कोई सेनक लड़ाई वेच जक्मी हो जन्दा तो उसनूं मौ अवजा देता जन्दा सी। योद्ध करंदे टांग दाल खालसा दी सब्तों हत्त पुरुन विशेष्ता उन्ना दा लड़ाई करंदा टांग सी। क्योंके सिख्खा दी गेंती बहुत कट सी। एसलेई अम्मो समने दा मुकाबला जड़ा सी वो नहीं सी हो सकता। एसलेई सिख्खा ने गोरिल्ला जा छाप्पा मार युद्ध परणाळीनों अपनाया। कई कारना करके सिख्खानू एस परणाळीनों अपनाओन लेई मजभूर होना पिया। पहिला गुर्दास नंगल दी लडाई वेट बंदा सिंग भाहा दरते सैंकड़े होड सिखानू कैदीबना ले गया सी ते उन्नानू बेरेमी दे नाल कतल कर देता गया सी एस तो सिखाने सबक लेया के मुगल सेना नाल खुले जोद्ध वेट टक्कर लेना हानी कारक है दूज़ा अब्द समध खा जक्रिय खा जाई खा ते मीर मननों दे पारियत ते अचारांदा मुकाबला करन ले सिखा खोड कोई होर रा ने सी एस दा कारने सी के सिखा दे साधन मुगलां दे मुकाबले बहुत सीमट सी गुरिला जोद पर नाली सिख्धा दी शक्ती दे अवारले बड़ी लाहे वंद सिद्ध होई एस पर नाली राहीं सेख्ध अपने दोश्मन ते अचानक हमला करदे ते पारी नुकसान पहुंचोंदे जिनने समय वेच दोश्मन संबल दे सेख मोड जंगलां ते पहाडावल चले जांदे अपने टकाने आते पहुंच जांदे सेखे कारवाई बड़ी फुर्ती दे नाल करदे सेख अपनी एस जुद्ध पर नाली कारण ही पहला मोगलां आते बाद दे वेच अफगान्ना दा मुकाबला करण दे वेच सफल होई दल खाल्सा ने स्तारा सो चरंजा तो स्तारा सो पैंट इस वी ताइं गुरिला युद्ध पर नाली रहे एमद शाब दाली ते अफगान्ना नू काफी नकसान पहुंच आया उन्ना नू युद्धा मेच सफल दा इस पर नाली दे कार नी हुंदी सी जादवी एमद शाब दाली पंजाब उत्ते हमला करदा ता सेख जित्थे भी मौका मलदा सेना ते टोट पहुंच आँदे ते उस दा काफी माल लोटके लाजान दे वो बैरी नू द्रिया पार करन वे चोकडा पैदा करदे सी बैरी दे पोजना दी कठा करन समय सेख हमला करदे सी रात नू हमला करके काफी नकसान पहुंच आँदे बापसी उत्ते सेख जाथे बैरी दी सेना दे पिछले पाग उत्ते हमला करके गुरिला योद पर नाली न नहीं उन्नानू सफल दा तित्ती, सिखा नू लखी जंगलां, शिवालक दियां, पहाडियां, ते कानू वाल दे छंब विच्च आस्रा लें लई चंगियां थामा मिल गियां सी, उत्थे बेरी नहीं सी पॉंच सकदा, सिखा वेच्च तेज कोडस वारी, अथा बहादरी, त हिम्मत दे गुण होन कारण, वो ना ले जड़ी गुरीला जोद परनाडी सफल रही, दल खाल सादा महत्तव, दल खाल सादा महत्तव, स.S. गंधी ने लिख्या है कि दल खाल सादा संगठन, पंजाब दे इतिहास विच्च महत्ता पूरण मन्ने लंदा है, क्योंकि इस ना हादर दी, शिहीदी, तो बाद आप दो समद खा, जक्रिया खा, याया खा, ने सिखा उत्ते बहुत अत्याचार किते, जेस कारण उना दा जेड़ा संगठन सी बिखर गया, एकता बिखर गई, बुड़ा दालते तरना दाल दा संगठन भी पूरी तरा सफल ना हो सक्या, य जेसले इसतार सोड ताल इवीट दाल खाल साधा जनम होया, जेसने सिखा देवेच्च एक एकता दी, स्थापना किते, उना दी, शक्ती तारन देवेच्च मदद किते, उनले एक नमा राखोले. डॉक्टर हरीराम गोपता लिखदेने दल खालसा दी स्थापना सिख्छा देती हास वेच सारे नाणों वद्ध महत्त पुर्ण कटना सी क्योंके इसने 32 साल लांदे काल पिछों सिख्छानू फिर तो एकता दे सूतर देवेच बन्या दूसरा पॉइंट सिख्छा द्वारा अफगाना दा सफलता पूर्वक मकाबू दल खालसा कार नहीं सिख्छा अपने गैरी अफगाना दा सफलता पूर्वक विरोध कर सके एमधिशाब दाली नू अपने पहले चार हमलें विच पंजाब विच मुगल शक्ती नू कुछलना पिया सारा सो काट इसवी वेच उसनू पाणी पत दा तीजा जोद मरा ठैनल लडना पिया एस पिच्छों काट तो च्याट इस वी ताकोस नू पंजाब विच सिख्छा नड़ योद करने पे दल खाल सादे पेन पेन जथियां द्वारा गरीला योद पर नड़ी अपना आके अफगाना दा जोणों सिख्छा ने मुश्कल कीता एस लगे आमधिशाब धाली नू सिख्छा दी शक्ती नाष्ट कारन्दे वेट सफलता प्राप्त ना हुई सेख्छ मिसलांदा उदे एम दिशाव डाली नू लख यतन करनते वी पंजाब चपना राजस्थाप्त करन दे विट सफलता प्राप्त ना हुई सेख जथे शक्ती फड़ जन्दे सी उनना दी शक्ती वद रही सी हळड़ी ऊनने पंजाब दे वकवक है सेयाँते आपना स्तुन्तर राजस्थाप्त करलया सी जिनना नू सेख मिसला किया गया जेड़े दलखाल सा दे जथे सी इनने भाद दे विट सेख मिसला दा रूप अख्तियार करलया जेस्तरा पंगी जथा पंगी मिसल वेच अलू वाड़िया जथा अलू वाड़िया मिसल देवेच बदल गया सिख्धा वेच नमी शक्ती दा संचार दल खालसा दी स्थापना दे नाड सिख्धा देवेच एक नमी शक्ती दा संचार होया सारे जथ्यां देवेच एकता स्थाप्त होई ये सेकता नेक नमी शक्ती नुझनम दिता दल खालसा दे संजे सम्मिलना देवेच सरवत खालसा द्वारा फैसले होन लगे जैस नाल सिखां दे अंदर एक नमा स्वैमान पैदा होया उनने मुगल गवर्नरां दे अत्या चारांदा मुकाबला करन लई एक नमी शक्ती ते अक नमा जोश न दे अंदर पैदा होया अगला पॉइटा सांजी योद जोजना साल वेच दोवारी दवारी ते विसाखी उते सरवत खालसा दामरस सर विखे अकाल तक ते अकठ हुंदा सी इनना एक अठा हुटते सेख ते अचारी सरदारा वरोद लडले जोजना बणोंदे सी उनना सांजी योद जोजना मा दे कारन ही सेख मीर मननूते आइम द शाब दालिदा मुकाबला कर सके जैस समेश एक ही उदेश ते एक ही जोजना बणोंदे सी आञि ता एक था दी पावन ना प्योंदीर, या नूशास्य दी पावना पैदा हो जानी सी ते उनना ना योद दिया, जड़ियोजना मा ओहाँ वह सफ़ल हंदीया सी ते सफ़ल था हुण ना दे कदम चुम देशी प्यारे वद्यार्थियो एसी तो हड़ा लेसन दल खाल्चा अमीद है के तो अन्नू समझा गया होवेगा प्यारे वद्यार्थियो आओ होन दोहर आई करिये तुसी कुछ प्रशन दे जवाब देने हैं सब तो पहलना दल खाल्चा दीस थापना कदू होई तुसी चान दसना दूसरा प्रशन दल खाल्चा दीस थापना किसने अते कित्थे कित्ती उस व्यक्ति दा नाम दसना जिसने दल खाल्चा दीस थापना कित्ती गई तीसरा प्रशन नवाब का पूर सेंग नवाब दा ओधा कदू अते किसने दित्ता दल खालसा दे प्रदान सेनापती कौन सी योदो दल खालसा दी स्थापना होई ता सारे जथेयां दा प्रदान सेनापती बनाया गया सी किसनों बनाया गया सी दल खालसा दी केंद्री संस्था केड़ी सी जिस्दा होकम सारे सिख मन्दे सी जिस्दी आग्यादा पलन करदे सी अग्या दल खालसा दी युद्ध पर नाडी केड़ी सी केड़े तरीके दे नाल दल खालसा युद्ध करदा सी अगला प्रशन है सरबत खाल सा कदों बलाया जन्दा सी लास्ट क्वेस्चन है सारां सो चोंतीस वी वेच सिखां दे दो केड़े दल हों दे वेच आये सन अमीद अब द्यारतियो कि तो अन्नू इन सारे प्रश्णा दे जवाब अंदे होंगे जे तुसी लेसन त्या अननाल सुनया तन वाद